इस टोरीज फ्लिक्स प्रसुत करता है आपके सामने एक नई मूवी जिसका नाम है एक्स्टिंशन इस कहानी की शुरुबात होती है पीटर नाम की एक बंदी की साथ जो की एक कमपनी में काम करता है जो की साइंस के उपर काम करती है और टेक्नोलोजीज बनाती है पीटर को आए दिन कुछ ऐसे विजन्स आते रहते हैं जैसे कि धर्दी को किसी ने तबा कर दिया और एलियन्स ने हामला कर दिया लेकिन जब वो सुबह उठता है तो उसकी आँख खुल जाती है और ऐसा कुछ नहीं होता यह बात जब वो अपने फैमिली इसको बताता है तो कोई विश्वास नहीं करता और वो हर रोज सोता है हर रुटता है और उसे वही से विजन्स आते हैं और जब ये बात अपने family को बताता है अपने दोस्तों को बताता है तो उसका मजाग उडाते हैं और उसे हंसके डाल देते हैं अब इस कारण से उसकी बीवी और उसके जो बच्चे थें उसे काफी ज़्यादा दूरी बनाने लगते हैं लोग कुछ लोग कहते हैं पीचर को सत को लीग बताता है कि दोस्त जो तुम देखते हो वो मैं भी देखता हूं और जो होने वाला है वो हम दुनों को मालम है और तुम इस दुनिया में आके ले नहीं कि तुम्हें goto साथ हैं वह विजन मुझे भी आते इन इसकी बात पीचत मानों की सिर्चा चौल जाता है और पूछता वो वहां से उठकर चल जाता है और उसे कुछ लोग बुला लेते हैं अपने पाथ और फिर वो कहां जाता है मालूं नहीं चलता है इसके बाद पीचर अपने घर पे जाता है जहांबर उसने अपनी वाइफ और अपनी दोनों बेटियों को बाहर ले जाने का प्लैन बनाया होता है लेकिन पीचर इस बात को सुनने के बाद वो काफी टेंशन में हो जाता है और उसके बाद दोनों बच्चे कुछ उजाते है और उसकी वाइफ भी कहती है चलो पार्टी ही सही फिर उसके बाद दूसरे दिन दिखा जाता है पीचर अपने दोस्तों को बुला रहता है रहता है और वो काफी अराम के साथ एक किनारे बैठा रहता है जैसे कि इसी wit यह आप मेरा बाखक त Twoड़ ढरेजह है जाए गागा अब वह आदमी जप जाता है तो Peter से ऊस्ताहे और दोस्त कैसे पीचर कहता है मुझे जो विजन्स आते हैं क्या तुम्हें भी आते हैं काता है कैसे विजन्स मुझे कोई विजन्स नहीं आते हैं फिर उसके बाद तभी आसमान में एक रोशनी आती है और पीचर को अपना विजन नहीं आता जाता है कि उसे भी ऐसी रोशनी दिखी थी और इस विजन को देखने के बाद पीटर को लगता है अब साय जो जो होने वाला है वो सच होगा इसे डेचावू का कॉंसेप्ट कहते हैं भविश्य में होने वाले चीज़ों को आपको दिखने लगती है फिर उसकी बाद वो देखता है अचानक से कई सारी गोलिय के साथ फस जाते हैं अब ये लोग किसी प्रकार से इसकेप करने की कोशिश करते हैं और ये लोग बचते-बचाते पूरे बिरिडिंग में भागते-फिरते हैं लेकिन वो जो लोग हमला किये थे उनकी टेकनलोजी इतनी हाय थी वो कहीं भी किसी को ढूंड को मार सकते है औ पिर कैल ने जो आदमी उसे समझाने आये था वो और उसकी पत्नी मारे जाते हैं अब इसके बाद पीटर सोच लेता है कि वो किसी भी हाल में अपने परिवार को बचाएगा और पीटर अपनी दोनों बेटियों को बंद कर देता है और वो बाहर निकल जाता है बाहर का रस्ता कि तभी उसकी एक बेटी का एक टेडी बेर रता है वो खो जाता है और यहां पिर दिखाया जाता है दूसरे सीन में कि जो एरियन फोर्सेस रती हैं वो पूरी तरीके से उस बिल्डिंग में एंड्री कर चुकी है और पूरी दुनिया में सब कुछ तहसन है सब कुछ दबा तो वो चुपके से अपने डॉल को ढूने के लिए आंगन में जाती है लेकिन जैसे ही वो डॉल को देखने आंगन में जाती है थोड़ी देर बाद जो एलियन ग्रूप रहता है उसका एक बंदा आता है जो कि बिल्कुल इंसानों के तरह चल फिर सकता है वो उसे देख ले जाती है और उसकी वहीं पर मौत हो जाती है के बाद पीटर और एलिस फैसला करते हैं कि किसी भी हाल में यहां से निकलेंगे और पीटर बताता है कि उनके ऑफिस में कुछ ऐसी चीजें ऐसी कूफिया प्रोजेक्ट वे काम कर रही है जैसे कि मानों उन्हें मालूम हो कि जहां काम करता है वो कैसो भी करके वहां पहुंच जाएगा और जिस बंदे को उन्होंने मारा रहता है जो एलियन रहता है उसका वो लोग एक बंदूक ले लेते हैं जो कि फिंगरप्रिंट पर काम करता है उसको लेकर वो लोग अपने साथ चल सकते हैं यहां दिखा जाता दूसरी तरफ जो alien forces रहती हैं उन्हेंने सब कुछ धर्ती पर तबाही मचाना शुरू कर दिया है अब यहां से किसी प्रकार से पीटर और उसका परिवार निकल के भागता है लेकिन उन्हें जब एक सूरंग में जाना रहता है कि तबी पीटर किसी प्रकार से अपने दोनों यहां पर एक हेटकोर्टर सरकारी हेटकोर्टर था वहीं दिखाया जाता है पीटर ने जिस alien को मारा था वह उठता है उनका सूट इटना हाई टेकनोलोजी करता है कि वह फिर से अपने आपको तीग कर लेता है और वह अपनी रडार से देखता है कि उसका बंदूग कहां प फिर यहां पर तभी वह जो alien रहता है वह अपना बंदूग लेने आ जाता है उनसे लेकिन पीटर ने किसी प्रकार से उस बंदूग को हैक कर लिया होता है और वह उस बंदूग को चला कर उसे बहुत मारता है फिर पीटर उसे gun point पे रख कर कहता है कि तुम मेरी wife को ले चलो मैं जहां कह रहा हूं गुणना मैं तुम मार दूगा तो ऐसे में वह alien रहता है जैसे मानों उसे इंसानों की भादा समझ आती हो और वह उसे उठा लेता है और जहां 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 उसे चलने को लेकाता है वह उसे ले चलता है कि तभी दोनों में रास्ते में हाता पाई एक पर फिर हो जाती है और पीचर उस आदमी को मारने वाला होता है कि तब भी उसका मास्व कुतर जाता है और यहां पर एक बहुत बढ़ा जटका लगता है कि वह जो एलिएन रहता है वह और कोई नहीं इंसान रहते हैं अब ये बहुत शौकिंग बात है कि इंसानों ने इंसानों को परहमला कर दिया अब ये बहुत शौकिंग बात है फिर उसके बात क्या था पीचर के जितने साती होते हैं वो सरकारिय वहां से निकल के आते हैं और वो उस आदमी को घेर लेते हैं फिर उसके ब पीटर को कुछ नहीं समझ आता लेकिन गॉर्त लफ जो एलियन बढ़ता है जिसका इंसानों जैसा पुरा चहरा रहता है वो कहता है रुको रुको मैं इसे ठीक कर सकता हूं हमारे पास टेकनोलोजिय मैं अकेले उसे बना सकता हूं वो लोग कहते हैं यह जूड बोला है इसे म पर दिखाया जाता है सारी forces के पास एक plan रहता है उन्होंने एक train बनाया होता है जो कि emergency की समय वो वहां से भाग सके लेकिन emergency की से इंसान ने इंसान क्यों प्रहमला किया तो आए इसके आगी का twist आपको इस छोटी सी flashback में बताता हूं यहां पर जब वो alien रहता है जो इंसान करना पड़ेगा इसके बाद जैसी पीटर अपने सीने पर edge बनाता है तो उसके अंदर कई सारे wires और एक robotic system मानो की mechanical कोई robot हो पीटर खुद और जब उसकी wife का वहां से पेट तीरता है तो उसके अंदर भी कई सारे तार गए होते है मानो की robotic पीटर पूछता है यह क्या है यह शुरू होती है जो इनसान रहते हैं वो आज से कुछ साल पहले कुछ उन्होंने AI robots बनाये होते हैं जो कि बहुत advance होते हैं और यह इनसानों के तरह सोच समझ सकते हैं इनमें feelings होती हैं सब कुछ होते हैं लेकिन पृत्वी पे हालात भी करते जाते हैं pollution out of control हो जाते हैं और प सुरू से चीन लोगों को देख रहते हैं वो कोई इनसान नहीं वो सभी की सभी एक AI-based robot थे हैं जो कि दिखनें बिलकुल इनसानों के तरह था इनके पास दिमाग था इनके पास feeling था इनके पास सब कुछ था और जिसे वो aliens मान रहते हैं वो और कोई नहीं real में इनसान थे है इसलिए हमें एक सीन में दिखा जाता है वो जो alien रहता है वो इस बच्चे की गले पर हांत लगाता है प्यार से योगि इनसान तो इनसान होता है उसे देख के भावना जगती है लेकिन यहां पे पीचर कुछ समझ नहीं पाता है और उनकर हमला कर देता है दरसल इनसानों का प्लैन यह होता है कि जब वो 50 सल पहले मार्स पे गए था तो धर्ती पूरी दरीके से खतम हो चुकी थी वहां सांस देने लाइक नहीं थी लेकिन अब इन AI रोबोट से धर्ती को रहने योग बना दिया था और यह इनसान मार्स से देख नहीं पाए और इनसानों के टेक्नो और इन AI रोबोट से मिठा दी ती जिसके कारण इन्होंने 50 साल पहले नई शुरूबात की थी और अब इनसान चाहते हैं कि इन सारे AI रोबोट को मार कर फिर से यहां पर अपना जीवन शुरू कर दें यहां पर जो इनसान रता जो एलियन रता रियल इनसान रता वो कहता है हमारे कोनटरेक्ट में यह था ही नहीं कि हम बच्चों को मारे लेकिन हमें खुद धोका दिया गया है हमको नहीं अच्छा लगता कि आप लोकों में मारू लेकिन क्या करूं मेरी मजबूरी है लेकिन वो बहुत अच्छा इंसान रहता है वो किसी प्रकार से वायर करनेट करके उसकी वाइफ को जिंदा कर देता है तो किसी प्रकार से जान बचाते हुए भाग जाते हैं वही उनकी जो दो बेटिया रहती है वो एक सीड़ी पर बैठी रहती हैं अपने महबाप का इंतज अन्सान Creator धी जो कि मार्स से आय थी इनकी टेक्णोलोजी इतनी हाय थी कि कई को कभी खतम कर सकते थे थे फिर यह लोग एक के बाद एक के बाद एक हमला करना शुरू कर देते हैं उनकी उपर और करीबन सारे रोबोट्स मारे जाते हैं जो प्रित्वी पे रह रहते हैं फिर उसके बाद इनके पास एक ट्रेन होता है जहां पर इस ट्रेन का कॉंसेप्ट कुछ इस प्रकारण होता है यह ट्रेन धरती के नीचे जाकर एक नई दुनिया में बस जाएगी दरशल एयाई रोबोट्स को यह यह पहले से मालूम चल गया था कुछ यहां पर प्रोग्रामिंग में गडबड हो गए थी कि इनसान आने वाले हैं और अकर इनसान आया तो हमें खतम कर देंगे और अपना राजफिर से जुर करेंगे इसलिए एयाई रोबोट्स ने अपना खुद का एक ब्लान बनाया था लेकिन इनसानों को यह मंजूर नहीं था और इसके बाद दिखा जाता है किसी प्रकार से जान बचते बचाते यह दोनों जो पती पतनी और उनके बच्चे रहते हैं वो एक ट्रेन के अंदर बैठ के निकल जाते हैं और यह ट्रेन जो रहती है वो धरती के नीचे सीधे चल जाती है और इनका टेक्नोलोजी आइडिय इतना चरता है कि यह सारे फूट्प्रिंट्स को मिचा देते हैं यह कहां गए आकिर कार में इनसान की फोर्से जाती है उन पर लगातार फाइरिंग करती है लेकिन वो उनका कुछ निभी कार पाती फिर उसके बाद यह ट्रेन धर चुकी थी यहां प्रोक्सिर नहीं वज़ा था लेकिन उन एई रोबोट्स ने इतने पौधे लगाया कि धरती फिर से रहने योग हो गई थी और इनसान जाने से पहले उनका सारा मेमोरी मिठा दिये थे कुछ लोग को विजन्स इसलिए आ रहते हैं क्योंकि उनके सौफटर में गलिच आ चुका था और उनको पुराने मेमोरी उनकी रिसाइकल बिन से आ रहा था दरतल चुरू में जितने भी आप लोगों को दिखा वो सबी रोबोट्स थे और रियल इनसान मार्स पर से आयते ह हमला करने धरती पर अपना धरती लेने और यही होता है इनसानों ने अपना धरती ले लेते हैं और यह रोबोट्स रहते हैं जो बहुत कम रहते हैं मुस्किल सहजात होजर बचा रहते हैं यह लोग धरती के किसी कोने में जाके छिप जाते हैं और इनसान फिर से अपना रा वोट्स की बीच में क्या एक बड़ी जंग देखने को मिलेगी या कुछ से लोकर स्वालीशन निकाल के आपस में मिलना स्टूडू कर देंगे तो आज की वीडियो के लिए कैसी लगी आपको मुवी एक्स्टिंशन 2018 में आयती काफी कॉंप्लिकेटड मुवी है शुरू से अंतर काफी सस्पेंस रहा है इस मुवी में आप क्या रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बता हैं ऐसी और कहानियों को सुने के लिए हमें सब्सक्राइब करें स्टोरीज फ्लिक्स को ठैक्स वर वाचिंग